दोस्तों, अगर आपका demat account SBI securities में है और आपके जो पोर्टफोलियो में शेयर्स हैं, आप अगर उन्हें प्लेज करना चाहते हैं तो आज की वीडियो हम ये देखने वाले हैं कि आप Sbi securities की नई वाली ऐप में उन शेयर्स को कैसे प्लेज कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप आसानी से देखेंगे गाइस। तो दोस्तों बने रहिए इस वीडियो में। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ में बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं ताकि आपको नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहें। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जो हम Sbi securities में शेयर्स को प्लेज करेंगे उसमें से जो हमें मार्जिन मिलता है उस मार्जिन से हम ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो इसमें यह होता है कि हमारे पास जितने भी शेयर्स हैं हम उन्हीं के यूज़ करके उससे मार्जिन लेके उसका बेनिफिट उठा सकते हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम चेक करते हैं कि हमारे पास कितना फ़ंड अवेलेबल है। तो उसके लिए हम फ़ंड में जाते हैं, यहाँ हम लिमिट पे क्लिक करेंगे। लिमिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ आपको फ़ंड में दिखेगा, यहाँ अवेलेबल लिमिट हमारी ज़ीरो है। ज़ीरो इसलिए क्योंकि कोई फ़ंड अवेलेबल नहीं है। तो आप यहाँ भी चेक करेंगे तो लिमिट अगेंस्ट Share Pledge में भी ये हमारा ज़ीरो शो हो रहा है। ठीक है, तो इसके लिए अगर हमें प्लेज करना है तो यहाँ आपको ऑप्शन मिल रहा है ऊपर, यहाँ देखेंगे ये प्लेज शेयर्स का, तो इस पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद लिमिट अवेलेबल फॉर प्लेज ये दिख जाती है जो 84,000 के आसपास हमारी शो हो रही है, जो सारे शेयर्स का मिलाकर है। तो हम इसमें से किसी एक शेयर को प्लेज करते हैं। तो हम नैम इंडिया को लेंगे, आज हम इसे प्लेज करके देखेंगे। अभी जो क्वांटिटी अवेलेबल है इसकी 25 अवेलेबल है। ठीक है, और यहाँ एंटर क्वांटिटी फॉर प्लेज लिखा हुआ है, या अगर हम पार्शियल जितनी भी क्वांटिटी हमें प्लेज करनी है वो हम यहाँ डाल सकते हैं। तो यहाँ हम चलिए टेन क्वांटिटी प्लेज करके देखते हैं। पहले हम यहाँ टेन लिखते हैं तो हम इसे, या हम फुल भी कर सकते हैं। तो फुल में हमें नीचे आप यहाँ देखेंगे, मैं पहले टाइप कर लेता हूँ। जैसे मैंने टेन क्वांटिटी करी तो यहाँ आप देखें इकतीस सौ साठ रुपये का हमें मार्जिन मिलेगा, इससे नीचे भी आ रहा है। और अगर हम इसे थोड़ा मॉडिफाई करते हैं, जैसे पंद्रह करते हैं तो सैंतालीस सौ चालीस रुपये जो अभी का प्राइस है नैम इंडिया का शेयर्स का, उसके अकॉर्डिंग ये दिखाता है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम पंद्रह शेयर्स करते हैं तो सैंतालीस सौ चालीस रुपये हमें दिखा रहा है। तो आप यहाँ देखेंगे नीचे ऑप्शन आ रहा है प्लेज का, जहाँ मैं दिखा रहा था। तो यहाँ अगर हम इस पर क्लिक करेंगे तो प्लेज हो जाएगा ये। तो चलिए हम प्लेज करके देखते हैं इसे। तो जैसे हम प्लेज पे क्लिक करेंगे तो ये प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। देखिए हमसे क्लिक किया है तो ये कह रहा है are you sure you want to, तो यस हमने यस कर दिया है, तो ये सक्सेस दिखा रहा है। अब इसमें ये कह रहा है your pledge request has been initiated. ठीक है, you will now receive a link your रजिस्टर्ड ईमेल और फ़ोन नंबर पे एक लिंक मिलेगा, आप वहाँ से जाके उस पर क्लिक करेंगे तो आप सीधे सी डी एस एल की साइट पे चले जाएंगे, जहाँ आपको वो अप्रूवल करना होगा। ठीक है, अब यहाँ आप देखेंगे ये हमारा हो चुका है, यहाँ अब दस क्वांटिटी ही बची है क्योंकि हमने पंद्रह नंबर क्वांटिटी को प्लेज कर दिया है। अब हम फंड में जाके देखें तो अभी कोई फंड आया नहीं है, क्योंकि जब तक हम अप्रूव नहीं करेंगे तो थोड़ा सा टाइम लगता है, उसके बाद ही यहाँ फंड दिखाया जाएगा। अभी फ़िलहाल ये ज़ीरो ज़ीरो दिखा। तो चलिए हम चेक करते हैं मेल या मैसेज को कि हमें कोई लिंक रिसीव हुआ है कि नहीं। अगर हम और भी देखें लिमिट्स को तो हमारा कोई भी लिमिट यहाँ नहीं शो हो रही है। चलिए तो हम मैसेज में जाके चेक करते हैं कि हमें मैसेज रिसीव हुआ है कि नहीं। तो दोस्तों ये हमने चेक किया तो ये हमें मैसेज रिसीव हुआ है। ये जो सबसे नीचे दिख रहा है ये मैसेज सी डी एस एल की तरफ से आया है। यहाँ आपको ये लिंक भी नज़र आ रहा है। इस पर अगर हम क्लिक करते हैं तो ये हमारा ब्राउज़र में ओपन हो जाता है। तो ये क्रोम ब्राउज़र में ओपन हो गया है। ये हम सी डी एस एल की साइट पे आ चुके हैं। आप यहाँ देखेंगे ओ टी पी ऑथेंटिकेशन के लिए आया है। यहाँ प्लेज ऑफ मार्केट ये जितना भी ऑथेंटिकेशन हमें करना है, यहाँ आपको अपना पैन नंबर डालना है। उसके बाद आप यहाँ सबमिट कर सकते हैं। अगर आपका पैन नंबर नहीं तो आप नीचे डीमेट अकाउंट नंबर डाल के भी इसे ऑथेंटिकेट कर सकते हैं। तो चलिए हम इसमें पैन नंबर डाल लेते हैं, उसके बाद ऑथेंटिकेट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ हमने पैन नंबर डाल लिया है। उसके बाद हमें क्या करना है, हमें ये डाल लिया है, इसके बाद हम सबमिट कर देते हैं। इस तरह का पेज ओपन हो जाता है। यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ आपको सारी डिटेल नज़र आ जाएगी। यहाँ आपकी बी ओ I D वगैरह यहाँ शो हो रही है। और अगर हम थोड़ी राइट की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ आपको ये आपको नेम भी दिख जाएगा, निप्पॉन लाइफ इंडिया, और इसकी पंद्रह क्वांटिटी है, मार्जिन प्लेस करके ये यहाँ शो हो रहा है। तो लेफ़्ट की तरफ स्क्रॉल करना है और ये जो सिलेक्ट वाला ऑप्शन आ रहा है आपको यहाँ सिलेक्ट कर लेना है। तो सिलेक्ट करने के बाद आपको ये नीचे दिखेगा जनरेट ओटीपी। तो जनरेट ओटीपी पे आपको क्लिक करना है ताकि हमें एक ओटीपी मिले और हम उससे वेरीफाई कर सकें। तो जो ओटीपी है जनरेट पर हमने क्लिक किया है तो OTP send to your mobile number and email ID, ये मैसेज लिख के आ रहा है। तो हम अपनी ईमेल आईडी और मैसेज को चेक कर सकते हैं। तो चलिए हम अपना ओटीपी डाल देते हैं। तो हमारा ओटीपी आ चुका है, तो हम अपना ओटीपी यहाँ टाइप कर देते हैं। थ्री वन नाइन टू हमने टाइप कर दिया और इसे हम सबमिट कर देते हैं। सबमिट करने के बाद इस तरीके का टर्म्स एंड कंडीशन आएगा, तो हमें उसे एक्सेप्ट कर लेना है। अब हम वेट करेंगे तो यहाँ आप देखेंगे कि सिलेक्टेड ट्रांजैक्शन वेरीफाइड सक्सेसफुली लिख के आ रहा है। तो ये जो हमने प्रोसेस किया था ये हमारा वेरीफाइड हो चुका है, सक्सेसफुली वेरीफाइड हो चुका है। जो हमने प्लेज के लिए रिक्वेस्ट डाली है वो हमारी डन हो चुकी है। तो इस तरीके से आप प्लेज की, शेयर्स प्लेज की रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। और आपके पास एक मैसेज भी आएगा जो कंफर्म करेगा सी डी एस एल की तरफ से, तो वो भी हम देख लेते हैं। तो देखिए गाइज ये मैसेज आया है सी डी एस एल की तरफ से कि आपकी प्लेज रिक्वेस्ट एक्सेप्ट हो चुकी है इतने नंबर ऑफ शेयर्स की।
तो एक बार हम साइट पे भी जाके चेक करते हैं। ये हमने साइट ओपन की है, ऐप ओपन किया है। तो ऐप में हम देखेंगे फंड में जो पहले जीरो फंड दिखा रहा था, अब हमारा सैंतालीस सौ अड़तालीस रुपये का ये हमारा दिखा रहा है। अगर हम नीचे भी देखें तो आपको देखेंगे प्लेज वाले कॉलम में भी हमारा सैंतालीस सौ अड़तालीस रुपये ये शो हो रहा है। तो इस तरीके से आप अपने शेयर्स को प्लेज कर सकते हैं। I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगी हो और आपके काम आई हो। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना ना भूलें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो से। आज के लिए बाय बाय।